Rajasthan में भारी बारिश के चलते नदी नाले उफान पर हैं और राज्य के पूर्वी हिस्सों में मानसून के फिर सक्रिय होने से कई जिलों में भारी बारिश का अनुमान है। इस समय मानसून की ट्रफ लाइन, मानसून जिसको ट्रफ लाइन कह रहे हैं, जैसलमेर कोटा से होकर गुजर रही है। इसके कारण उन्नीस जुलाई के आसपास बंगाल की खाड़ी में एक और नया कम दबाव का क्षेत्र बनने की संभावना है। पिछले 24 घंटे के अंदर राज्य में कुछ स्थानों पर मेघगर्जन के साथ हल्की से मध्यम बारिश तथा टोंक और उदयपुर जिलों में कुछ स्थानों पर भारी बारिश दर्ज की गई है। बता दें कि 15 जुलाई से पूर्वी Rajasthan यानी कि ईस्टर्न Rajasthan में मानसून सक्रिय होने के कारण राज्य में सबसे अधिक बारिश टोंक में उन्यासी एम एम और उदयपुर के भिंडर में तिहत्तर एम एम तथा पश्चिमी Rajasthan के बाड़मेर गिंदा में तीस एम एम दर्ज की गई। इसके साथ ही अगर पिछले 24 घंटे में राज्य के तापमान की बात करें तो अधिकतम तापमान जैसलमेर में इकतालीस दशमलव तीन डिग्री तथा न्यूनतम तापमान जैसलमेर में तीस दशमलव पांच डिग्री दर्ज किया गया। पिछले 24 घंटों के अंदर राज्य में कुछ स्थानों पर मेघगर्जन के साथ हल्की से मध्यम बारिश तथा टोंक और उदयपुर जिलों में कुछ स्थानों पर भारी बारिश दर्ज की गई है। पंद्रह जुलाई से पूर्वी Rajasthan में मानसून सक्रिय होने की कारण राज्य में सबसे अधिक बारिश टोंक में उन्यासी एम एम और उदयपुर के भिंडर में तिहत्तर एम एम तथा पश्चिमी Rajasthan के बाड़मेर में गिदा में तीस एम एम दर्ज की गई। इसी के साथ ही अगर पिछले 24 घंटों में राज्य के तापमान की बात की जाए तो अधिकतम तापमान जैसलमेर में इकतालीस दशमलव तीन डिग्री तथा न्यूनतम तापमान जैसलमेर में तीस दशमलव पांच डिग्री दर्ज किया गया। इसके साथ ही मौसम केंद्र जयपुर ने कहा कि 19 जुलाई के आसपास बंगाल की खाड़ी में एक और नया कम दबाव वाला पश्चिमी विक्षोभ जो है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस जिसे हम कहते हैं बनने की संभावना बताई जा रही है और इसके प्रभाव से अगले चार से पांच दिन तक पूर्वी Rajasthan के कई स्थानों पर मानसून सक्रिय रहने की संभावना है। साथ ही इस दौरान कोटा उदयपुर संभाग में कुछ स्थानों पर भारी बारिश की संभावना भी जताई गई है। वहीं सत्रह अठारह जुलाई से कोटा उदयपुर अजमेर संभाग में बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी होने की संभावना है। इसके अलावा आगामी दिनों में पश्चिमी Rajasthan के जोधपुर संभाग के कुछ हिस्सों में बारिश की गतिविधियां जारी रहने की संभावना जताई गई है। वहीं 17 से 19 जुलाई के दौरान जोधपुर और बीकानेर संभाग में कई स्थानों पर बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी और 18 जुलाई को कुछ स्थानों पर भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है, संभावना जताई गई है। फिलहाल देखिए कल Rajasthan में गर्मी का असर कुछ जिलों में देखने को मिला, जिसमें जयपुर शहर भी शामिल रहा। पूरा दिन उमस भरा रहा, लेकिन उसका असर जो है लोगों को देखने को मिला। फिलहाल अब जो है मानसून जो है इस उमस से राहत दे सकता है।